Bihar के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि Bihar में जनप्रतिनिधियों का सम्मान नहीं होता, अफसरशाही बढ़ी हुई है। हमारे साथ पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन है। नितिन नवीन जी, तेजस्वी यादव ने कहा कि जनप्रतिनिधियों का Bihar में सम्मान नहीं होता।
नहीं, मैं तो ये पूछना चाहूँगा कि उनके पार्टी के भीतर उनके कार्यकर्ताओं का वो सम्मान कर रहे हैं, अपने बाकी जो वरिष्ठ नेता हैं उनका सम्मान कर रहे हैं। आज उन्हीं के भाई तेजप्रताप जी जगता बाबू को अपमानित कर रहे हैं, पहले रघुवंश बाबू को अपमानित किया, इस पर उन्होंने क्या कार्रवाई की? आकाश यादव को बलि का बकरा बना दिया, भाई पर हिम्मत नहीं हुई कार्रवाई करने के लिए। तो कहीं ना कहीं दिख रहा है जो खुद लोकतंत्र और सामाजिकता की बात कर रहे हैं वो खुद अपने घर में, अपने परिवार में, अपने पार्टी में लोगों को सम्मान नहीं दिला पा रहे हैं। और जहाँ तक जनप्रतिनिधियों के सम्मान की बात है, Bihar में जो सरकार चल रही है वो जनप्रतिनिधि को भी सम्मान देती है और जनता को भी सम्मान देती है। और जनता से जुड़े हुए विषय जो भी जनप्रतिनिधि उठाते हैं, हर समय सरकार के फोरम से उसको प्रति उचित सम्मान भी दिया जाता है और उसका निराकरण भी किया जाता है। लेकिन जब जनता से जुड़े हुए विषय को उठाने की बात आती है तो उन्हीं के पार्टी के विधायक लोग तो जुड़ते हैं विषय को बताने के लिए, लेकिन वो तेजस्वी यादव खुद उस विषय से गायब हो जाते हैं। कभी राजनीतिक टूरिज्म पर चल जाते हैं और कभी पलायन में नजर आते हैं। तो मेरा यह मानना है कि तेजस्वी यादव को तो पहले ये करना चाहिए, क्लियर करना चाहिए कि अपने पार्टी के बड़े नेताओं को जो अपमानित करने का काम हो रहा है उस पर उनका क्या कहना है।
बिल्कुल, लेकिन जगदानंद सिंह और तेज प्रताप के बीच जो चल रहा है नितिन नवीन जी, तेज प्रताप यादव जब परसों राजद कार्यालय पहुंचे थे तो जगदा बाबू वहां से निकल गए। जब पत्रकारों ने बात करने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि आप लोग बुरा कर रहे हैं, आइंदा से आप लोग को घुसने भी नहीं दिया जाएगा कार्यालय।
अब तो देखिए, ये तो जगता बाबू को जिस प्रकार से अपमानित किया जा रहा है, तो ये तो तेजस्वी यादव को ना बताना पड़ेगा कि आकाश यादव पर कार्रवाई हो सकता है लेकिन तेज प्रताप पर नहीं हो सकता है। क्यों अलग-अलग कानून बना रहे हैं? या तो आप खुद उनको अपमानित करा रहे हैं। मेरा तो ये मानना है कि बड़े भाई के माध्यम से खुद तेजस्वी यादव बड़े नेताओं को अपमानित करा रहे हैं।
पोस्टर पोस्टर के जरिए भी लगातार विवाद हुआ था और एक बार फिर से तेज प्रताप ने जो पोस्टर लगवाया है उसमें तेजस्वी यादव आउट है।
अब तो ये तो तेजस्वी यादव को समझना होगा कि वो हैं कि नहीं पार्टी के बड़े नेता बनने की जो हुंकार बढ़ रहे हैं, उनके घर में ही उनको वो सम्मान नहीं है। तो Bihar में पोस्ट जितना भी सम्मान पाने का, लेकिन घर में ही उनको सम्मान नहीं मिल रहा है। तो ये तो दिख रहा है तेजप्रताप के पोस्टर से।
तेजस्वी यादव निजीकरण का भी लगातार विरोध कर रहे हैं।
देखिए, जो लोग काम नहीं करते हैं वो काम के लिए बड़े-बड़े बात जरूर बोलते हैं। जब उनको मौका मिला तो उन्होंने राज्य को किस खस्ता हाल में ले गए थे ये सबको पता है। जो लोग जानवर का चारा तक बेच दिए, गरीब के मुंह से निवाला तक छीन लिए, आज वो निजीकरण और बाकी विषयों पर जनता का विषय उठा रहे हैं। वो दिन वो चारा घोटाला का जो इतना लंबा चौड़ा, उसका भी जनता के बीच में संदेश क्लियर आना चाहिए।
बिल्कुल, देखिए नितिन नवीन हमारे साथ थे और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने जिस तरह से हमला किया है, उन्होंने सत्ता पक्ष पे इल्ज़ाम लगाया कि Bihar में अफसरशाही बढ़ी है और इसको लेकर के जो Bihar के जनप्रतिनिधि हैं उनका Bihar में सम्मान नहीं होता और कई तरह की बातें सब निकल के सामने आई। निजीकरण का भी उन्होंने विरोध किया, तो तमाम बातें सामने आई हैं। आप बने रहें First Bihar के साथ। नमस्कार।